हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं भूचुंबकत्व, है ना, क्या है, है ना, किसे कहते हैं और भूचुंबकत्व के प्रमाण। साथ ही दोस्तों विभिन्न प्रकार की परिभाषाएं, भौगोलिक अक्ष, भौगोलिक याम्योत्तर, चुंबकीय अक्ष, है ना दोस्तों, भूचुंबकीय अक्ष, भूचुंबकीय तत्व, दिक्पात, नमन कोण, इन सारे के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो अब वीडियो को अंत तक देखिए और सारी जानकारी प्राप्त कीजिए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। भूचुंबकत्व क्या है? तो पृथ्वी एक चुंबक की भांति कार्य करती है। पृथ्वी के चुंबकत्व को ही हम क्या कहते हैं दोस्तों, भूचुंबकत्व कहते हैं। मतलब एक हमारा जो पृथ्वी है, जो भूमि है, खुद एक चुंबक की भांति कार्य करता है। इसको प्रमाण करने के लिए दोस्तों हम विभिन्न तथ्यों को देख सकते हैं कि दोस्तों यदि हम क्षैतिज तल में घूमने के लिए स्वतंत्र चुंबक को यदि दोस्तों लटकाते हैं तो हमेशा वह उत्तर दक्षिण दिशा में ही ठहरता है। कहने का मतलब एक आपके पास स्वतंत्र चुंबक है, है ना, वो घूम रहा है तो सदैव दोस्तों उत्तर दक्षिण दिशा में ठहरता है। इसका रीजन क्या हुआ, इसका अर्थ क्या निकला कि चुंबक की भांति हमारा पृथ्वी भी कार्य कर रहा है, जिसके कारण वह नॉर्थ और साउथ पोल पर ही खड़ा होता है या ठहरता है। इसका कारण दोस्तों क्या, क्योंकि पृथ्वी एक चुंबक है, चुंबक है तभी तो वह नॉर्थ पोल और साउथ पोल पर ठहरता है, नहीं तो दोस्तों वो अनियमित रूप से गति करता रहता। दूसरा रीजन दोस्तों, पृथ्वी के अंदर उत्तर दक्षिण दिशा में गड़े लोहे की छड़ का चुंबक बन जाना। कहने का मतलब दोस्तों यदि हम कोई छड़ है, लोहे का छड़ ले लें और उत्तर दक्षिण दिशा में कर कर पृथ्वी दोस्तों पृथ्वी में दबा देते हैं, मिट्टी के नीचे दबा देते हैं और कुछ दिन बाद उसे निकालते हैं दोस्तों तो उस, उसमें भी चुंबकत्व का गुण उत्पन्न हो जाता है। अब ये कहाँ से आया? तो पृथ्वी के कारण आया, पृथ्वी के प्रभाव से हुआ। तो हम कह सकते हैं कि पृथ्वी पर चुंबकत्व है, इसी कारण तो छड़ पर चुंबकत्व का गुण उत्पन्न हो गया, ठीक है ना। अगला दोस्तों उदासीन बिंदुओं का अस्तित्व होना। कहने का मतलब पृथ्वी में जो है उदासीन बिंदु का अस्तित्व है। इसको दोस्तों कैसे कह सकते हैं कि जब हम चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं खींचते हैं दोस्तों तो कुछ उदासीन बिंदु प्राप्त होते हैं। कैसे बिंदु प्राप्त होते हैं? उदासीन बिंदु प्राप्त होते हैं। उदासीन बिंदु पर परिणामी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता शून्य होती है। इस बिंदु पर चुंबकन का दोस्तों चुंबकीय क्षेत्र अन्य चुंबकीय क्षेत्र से संतुलित हो जाता है। कहने का मतलब दोस्तों एक चुंबकीय क्षेत्र रेखा खींचने पर हमें एक उदासीन बिंदु का अस्तित्व प्राप्त होता है, है ना। इससे हमें प्रमाण होता है कि पृथ्वी एक चुंबक की भांति कार्य करता है, ठीक है। अगला दोस्तों पृथ्वी तल के समीप ऊर्ध्वाधर तल में घूमने के लिए स्वतंत्र चुंबकीय सुई का पृथ्वी के विभिन्न स्थानों पर भिन्न भिन्न व्यवहार करना। जबकि दोस्तों चुंबकीय सुई वही है, लेकिन पृथ्वी के भिन्न भिन्न स्थान पर उसका भिन्न भिन्न व्यवहार करना ये पता करता है, बताता है कि अलग अलग जगह पर वहां पर चुंबकत्व का मान अधिक है, है ना, या कम है, या भिन्न भिन्न स्थानों पर चुंबकत्व का मान भिन्न भिन्न है। जैसे नॉर्थ पोल पर दोस्तों और साउथ पोल पर चुंबकत्व अधिक होता है और मध्य भाग में कम होता है। आपको पता होगा कि चुंबक के दोनों सिरों पर, है ना, नॉर्थ और साउथ यानी एस ध्रुव और एन ध्रुव, दोनों सिरों पर चुंबकत्व अधिक होता है और मध्य भाग में कम होता है, है ना। इस प्रकार दोस्तों चुंबकत्व के प्र-, प्रमाण को अपन समझ सकते हैं। सारी चीजें दोस्तों आप प्लेलिस्ट में मिल जाएगा पूरा फिजिक्स आपको चैप्टर वन से, और जो भी कराता हूं दोस्तों उसको आप नोट्स बनाकर लिख लिया करें, है ना, विधिवत तैयारी करें आप लोग। अब दोस्तों कुछ परिभाषाएं चर्चा करने वाले हैं, जैसे अपना पहला टॉपिक है भौगोलिक अक्ष और दूसरा दोस्तों भौगोलिक याम्योत्तर। तो पहले दोस्तों समझना है भौगोलिक ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा भौगोलिक अक्ष कहलाती है। अब इसको डायग्राम बिना समझे दोस्तों आपको समझ में नहीं आएगा, तो डायग्राम में आप समझा, समझा देना चाहता हूं। मान लेता हूं ये दोस्तों एक पृथ्वी है, ठीक है ना, और यहां पर दोस्तों एक आपके पास भौगोलिक मैं कह दूं ध्रुव है, है ना, भौगोलिक ध्रुव है दोस्तों यहां पर और यहां पर। अब इस भौगोलिक ध्रुव को मिलाने वाली जो रेखा होगी दोस्तों वो क्या कहलाएगी, भौगोलिक अक्ष कहलाएगी। मान के चलता हूं कि भौगोलिक ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा भौगोलिक अक्ष कहलाती है। अब ये भौगोलिक अक्ष कहलाई दोस्तों, है ना, लेकिन इसी के समांतर एक समतल खींच दूं, एक समतल खींच दूं, है ना, इसी भौगोलिक अक्ष के से गुजरने वाले ऊर्ध्वाधर को एक क्या कर दूं दोस्तों, समतल खींच दूं, तो ये कहलाएगा भौगोलिक याम्योत्तर। क्या कहलाएगा, भौगोलिक याम्योत्तर, ठीक है। यदि इसी के समांतर यदि अपन क्या कर दें, एक समतल का संरचना कर दें, संरच-, आकृति बना दें, तो दोस्तों ये कहलाता है भौगोलिक याम्योत्तर। भौगोलिक अक्ष से गुजरने वाले ऊर्ध्वाधर तल को भौगोलिक क्या कहते हैं दोस्तों, याम्योत्तर कहते हैं। मतलब इसी के चारों ओर ऊर्ध्वाधर रूप से जो तल होता है दोस्तों उसी को बोलते हैं अपन क्या, भौगोलिक याम्योत्तर। इस प्रकार दोस्तों आप लोगों ने भौगोलिक अक्ष और भौगोलिक याम्योत्तर समझ लिए कि भौगोलिक ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा भौगोलिक अक्ष कहलाती है, जबकि दोस्तों भौगोलिक अक्ष से गुजरने वाली जो ऊर्ध्वाधर तल है उससे अपन क्या एक तल खींच दें तो तल जो होता है, लंबवत जो तल होता है वो भौगोलिक याम्योत्तर कहलाता है। अब दोस्तों भौगोलिक चुंबकीय विषुवत रेखा, आपको पता होगा दोस्तों विषुवत रेखा जीरो डिग्री पर है, है ना। भौगोलिक अक्ष के लंबवत पृथ्वी तल के सबसे बड़े वृत्त को भौगोलिक विषुवत रेखा कहते हैं। जैसे दोस्तों मैं कह दूं, यहां पर समझिएगा थोड़ा सा, मैं कह दूं ये आपके पास पृथ्वी है और इसके चौड़ा वाला भाग मध्य भाग पे है, है ना। तो यहां पर दोस्तों सबसे चौड़ा वाला भाग क्या कहलाएगा, भूमध्य रेखा। यही दोस्तों जो जीरो डिग्री होता है यही कहलाता है क्या, भूमध्य रेखा, या इसका दूसरा नाम दोस्तों विषुवत रेखा। कौन सा रेखा, तो विषुवत रेखा। तो ये भूमध्य रेखा दोस्तों और ये क्या, विषुवत रेखा।
तो विषुवत रेखा समझ गए ना कि भौगोलिक अक्ष के लंबवत पृथ्वी तल पर सबसे बड़े वृत्त को क्या कहते हैं, भौगोलिक विषुवत रेखा कहते हैं। अब दोस्तों चुंबकीय अक्ष बताना है आपको। चुंबकीय अक्ष तो भूचुंबकीय ध्रुवों को मिलाने वाली रेखा चुंबकीय अक्ष कहलाती है। जैसे दोस्तों मैंने डायग्राम में बनाया था, तो ये रहा आपका डायग्राम, इसमें आपको समझना है दोस्तों। मैं इसमें बना देना चाहता हूं, जैसे यहाँ पे बना देता हूं एन और इधर बना देता हूं एस और इसको एक मिला देता हूं। तो दोस्तों ये एन और एस है, है ना, इसको अपन बोलेंगे क्या, भूचुंबकीय अक्ष। अब इसके समांतर एक जो ऊर्ध्वाधर तल है लंबवत, इसके समांतर दोस्तों, तो उसे अपन बोलते हैं, क्या बोलते हैं उसे अपन, तो चुंबकीय याम्योत्तर। क्या बोलते हैं दोस्तों, चुंबकीय याम्योत्तर, है ना। भौगोलिक याम्योत्तर ये था दोस्तों ये, और ये हो गया चुंबकीय याम्योत्तर, मतलब चुंबकीय जो ध्रुव है दोस्तों, अक्ष है दोस्तों, उसके तल के लंबवत ये जो तल है, है ना, समतल है, उसे अपन बोलते हैं चुंबकीय याम्योत्तर। तो भौगोलिक याम्योत्तर और चुंबकीय याम्योत्तर भी आप समझ गए होंगे। अब चर्चा करने वाले दोस्तों भूचुंबकीय तत्व। भूचुंबकीय तत्व किसे कहते हैं? तो किसी भी स्थान पर पृथ्वी के चुंबकत्व के अध्ययन के लिए जिन भौतिक राशियों की आवश्यकता होती है उन्हें भूचुंबकीय तत्व कहते हैं। कहने का मतलब दोस्तों, जिनके माध्यम से हम किसी भी बिंदु पर चुंबकत्व का अध्ययन करते हैं, किसी भी बिंदु पर जिसके माध्यम से हम चुंबकत्व का क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं दोस्तों, उन भौतिक राशियों को अपन बोलते हैं भूचुंबकीय तत्व। चीजें क्लियर हो गई। अब दोस्तों मैं बात करूं दिक्पात, किसी स्थान पर चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच जो न्यून कोण बनता है दोस्तों, है ना, उस स्थान पर चुंबकीय दिक्पात या केवल दिक्पात कहते हैं। इसका मान स्थान भिन्न भिन्न पर बदलता रहता है। जैसे दोस्तों मैं डायग्राम में जैसे आपको समझाया था, ये आपके पास क्या है, चुंबकीय याम्योत्तर, ये भौगोलिक याम्योत्तर, इनके बीच कितना डिग्री बन रहा है दोस्तों कोण, है ना, इन दोनों के बीच, जैसे ये और ये, इसके बीच कितना डिग्री कोण बन रहा है, है ना, चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच कितना डिग्री कोण बनता है दोस्तों, उसे अपन क्या बोलते हैं, तो क्या बोलते हैं, तो उसे अपन कहते हैं दोस्तों क्या, दिक्पात, है ना, दिक्पात बोलते हैं, ठीक है, या चुंबकीय दिक्पात कहते हैं, कुछ भी कह सकते हैं आप। तो चुंबकीय याम्योत्तर और भौगोलिक याम्योत्तर के बीच जो कोण बनता है उसे बोलते हैं दोस्तों चुंबकीय याम्योत्तर, ठीक है, चीजें समझ में आ गई। अब दोस्तों नमन कोण या नति कोण किसे कहते हैं, तो किसी भी स्थान पर ऊर्ध्वाधर तल में अपने गुरुत्व केंद्र पर घूमने के लिए स्वतंत्र चुंबक का चुंबकीय अक्ष गुरुत्व केंद्र से होकर जाने वाली क्षैतिज रेखा के साथ जो कोण बनाता है उसे उस कोण का नमन कोण या नति कोण कहते हैं। देखने को तो परिभाषा बहुत लंबा है, लेकिन इसको समझना बहुत ही आसान है। तो इस डायग्राम से समझिए दोस्तों, मान लेते हैं कोई आपके पास दृढ़ सतह है और दृढ़ सतह से एक चुंबक आपके पास लटक रहा है, है ना, लटक रहा है स्वतंत्रता पूर्वक उत्तर दक्षिण दिशा में, इसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कहीं भी लटक सकता है, है ना। तब दोस्तों क्या होता है, जैसे यहाँ पर साउथ पोल है, यहाँ पर एन पोल है, तब ये क्या है, एक क्षैतिज, ये आपके पास क्षैतिज दिशा है, क्षैतिज दिशा है, ठीक है। तो क्षैतिज तल के साथ दोस्तों जो कोण बनाता है, जो कोण बनाता है उसे बोलते हैं दोस्तों नमन कोण और नति, है ना। मतलब किसी भी स्थान पर ऊर्ध्वाधर तल पर गुरुत्व के अधीन, है ना, कोई घूमता हुआ स्वतंत्रता पूर्वक कोई भी क्षण दोस्तों, है ना, क्षैतिज अक्ष के साथ जो कोण बनाता है, तो जो जो दोस्तों क्षैतिज अक्ष के साथ जो कोण बनाता है उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं नमन कोण और नति कोण। सॉरी दोस्तों, थोड़ा लाइट का प्रॉब्लम आ जाता है, जैसे अभी लाइट चला गया तो फिर भी मैं वीडियो बना रहा हूँ, लेकिन दोस्तों अब आज के लिए इतना ही, है ना। दोस्तों लाइट का जो प्रॉब्लम हो जाता है तो थोड़ा, मैं एक गांव से हूँ, आपको पता होगा, है ना, तो गांव में थोड़ा सा लाइट प्रॉब्लम होता रहता है, लेकिन आप लोगों के लिए वीडियो बनाता रहता हूँ दोस्तों, जैसे भी मेरे पास टाइम रहता है। तो दोस्तों ये चैप्टर जो फाइव चल रहा है बस अंतिम होने वाला है, एक वीडियो और आएगा इसका, फिर चैप्टर सिक्स स्टार्ट हो जाएगा दोस्तों, है ना, और फिर चैप्टर सेवन स्टार्ट होगा, इसके बाद कम से चलते रहेंगे। तो दोस्तों आपको कैसा लगा, है ना, आप यदि स्टार्ट से जुड़े होंगे तो अच्छा लग रहा होगा दोस्तों, अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, नए चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए। चलिए दोस्तों चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।